हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, नमस्कार सभी का स्वागत है Judiciary IQ पे। मेरा नाम है अमित आनंद। कैसे हैं आप सभी? So very good morning, very good morning to all of you. कैसे हैं सभी? चलिए, आज का एक स्पेशल वीडियो आप सभी लोगों के लिए है जो कि judiciary में इंटरव्यू देते हैं, judiciary में मेंस देते हैं, judiciary में प्रीलिम्स देते हैं, उनके लिए, और ये रिलेटेड है Rajasthan Judiciary से। क्या है पूरी खबर, चलिए इसके बारे में जानकारी पाते हैं। पर जानकारी पाने से पहले आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ मैं बता दूं कि जिन्हें भी फ्री मेंटरशिप जुड़ना है, फ्री मेंटरशिप ग्रुप में जुड़ना है, वो यहाँ पे दिए गए स्कैनर या तो यहाँ पे नीचे दिए गए नाम को टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हैं, जहाँ पे आपको फ्री मेंटरशिप दी जाएगी। साथ ही साथ करियर एज अ जज बनाने के लिए Judiciary IQ प्लेटफॉर्म आप सभी की सहायता करता है, तो साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए मुद्दा देखते हैं। मुद्दा क्या है? मुद्दा है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने एक सवाल गया। अभी हाल फिलहाल में <clears throat> Rajasthan Judiciary ने पूरी की पूरी लिस्ट निकाली है फाइनल रिजल्ट की, जहां पे बहुत सारे स्टूडेंट्स, हमारे स्टूडेंट्स बने हैं जजेस। कहाँ पे? तो Rajasthan Judiciary में, राइट। अब यहाँ पे supreme court challenge, supreme court के सामने एक चैलेंज गई है राजस्थान सिविल जज, उसमें फ्लॉड इवैल्यूएशन पे कि जो मार्क्स दिए गए हैं वो डिस्क्रिमिनेटरी है, वो गलत है, और उसमें भी पर्टिकुलरली इंग्लिश सब्जेक्ट के मार्क्स को कहा जा रहा है कि यहाँ पे एवरेज मार्किंग से भी कम मार्क्स दिए गए हैं। चलिए जानते हैं पूरा मुद्दा क्या है। The Supreme Court is set to hear, ध्यान से देखिएगा क्या कहा जा रहा है। The Supreme Court is set to hear, जो पिटीशन गई है उसके बारे में बात कर रहे हैं, जो पिटीशन गई है उसके बारे में बात की जा रही है। The Supreme Court is set to hear a challenge tomorrow regarding the Rajasthan Civil Judge Cadre Exam 2024 amidst allegation of arbitrary and flawed evaluation. तो ये चैलेंज हो चुका है, ये समय हो चुका है। उसके बाद during a hearing led by Chief Justice of India D Y Chandrachud, the petitioners, the petitioners counsel expressed the urgency of matter, noting that interviews for the judicial service are scheduled to begin today. तो जिस तारीख को, जिस तारीख को यहाँ पे ये बताया गया कि अब इंटरव्यू होने वाला है, उसी तारीख पे पिटीशन डाली गई, क्योंकि मेंस का पेपर, मेंस का जो रिजल्ट है पता चल गया था। अब फिर क्या हुआ? The CJI mentioned that a similar case was called yesterday. एक सिमिलर केस कल भी आया था, बट कोई अपीयर नहीं हुआ। However, the bench decided not to dismiss the matter and reschedule it for tomorrow. अब यहाँ पे क्या मुद्दा क्या है, यहाँ पे the counsel clarified that a petition listed yesterday was filed by a different lawyer and that she was raising a separate issue. वहां पे कोई दूसरा मुद्दा था। When the counsel pointed out that the interviews were happening today, the CJI assured her, if we find irregularity, we will reverse. और यहाँ पे क्लियरली कहा गया कि जनाब chief justice of India, honourable chief justice of India से जब बात हुई तो ये कहा गया कि आज से इंटरव्यू स्टार्ट होने वाला है, तो कृपया इस मैटर को अर्जेंसी में देखिए। तो वहाँ पे chief justice of India D Y Chandrachud साहब ने ये भी कहा कि अगर इरेगुलरिटी दिखेगी तो हम आपका जो भी रिजल्ट आएगा उसे हम रिवर्स कर लेंगे, तो उसकी कोई परेशानी नहीं है। उसके बाद, उसके अलावा next, the Rajasthan High Court acting as the recruiting authority has opened 222 vacancies. अब देखते हैं मुद्दा क्या था। मुद्दा है कि 222 वैकेंसी आई थी। सिलेक्शन प्रोसेस में तीन तरीके होते हैं, जहां पे प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन होता है, एक मेन एग्जामिनेशन होते हैं और तीसरा वाइवा होता है, जिसमें 3000 बच्चे क्वालिफाई हुए थे मेंस एग्जाम के लिए। कितने? 3000 बच्चे मेंस के लिए क्वालिफाई हुए थे, जो कि अगस्त 31 से लेके सितंबर 1 2024 तक चला, जिसमें 638 कैंडिडेट्स को हमने इंटरव्यू में बुलाया। ये पूरी कहानी है, ठीक है। कैंडिडेट्स हैव रेज्ड कंसर्न। अब कैंडिडेट्स का पॉइंट ये है कि जो मेंस का पेपर हुआ था उसके रिजल्ट से उन्हें दिक्कत है, जो कि अक्टूबर 1 को रिलीज किया गया, जहां पे बहुत कम मार्क्स, लो मार्क्स देखे गए हैं 0 टू 15 इंग्लिश की एसे पेपर में। This scoring is notably inconsistent with the otherwise strong performance. मतलब बाकी सारे जगह मार्क्स अच्छे आए हैं, इंग्लिश के सब्जेक्ट में 0 से 15 बहुत लोगों का है। मतलब मेरे जानने पहचानने में भी ऐसे लोग हैं जिन्हें 5, 6, 10, 9 आए हुए हैं। The petitioner argued that a subjective nature of essay writing combined with the absence of minimum qualifying mark for language paper has led an opaque evaluation process that produces arbitrary result, thus violating their fundamental right and affecting their career prospects. तो यहाँ पे क्लियरली कहा गया है कि जो इंग्लिश पेपर है उस पेपर में अगर मार्क्स कम आएंगे ऑब्वियसली रैंक कम हो जाएगा, और अगर ऐसे जैसे टॉपिक पे मार्क्स बहुत मिनिमम दिए जाए तो ये एक आर्बिट्ररी रिजल्ट हो जाएगा, ये एक आर्बिट्ररी रिजल्ट माना जाएगा। साथ ही साथ the petitioner has urged the Supreme Court to intervene and ensure an impartial re-evaluation of answer sheets by an independent expert committee.
They contend that the flawed evaluation process undermines their constitutional right. कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन राइट? तो आर्टिकल नंबर 14, अनुच्छेद नंबर 14। साथ ही साथ stress the importance of a transparent and fair process to maintain judiciary integrity in recruitment for the judiciary. Case का नाम क्या है? केस का नाम है Miss Sonal Gupta and others versus registrar general Rajasthan high court Jodhpur and another. यहाँ पे पूरा यहाँ पे डायरी का नंबर भी दिया गया है। अब समझते हैं मुद्दा क्या है। देखिए, ये केस थोड़ा पुराना है। ये केस जब इंटरव्यू का प्रोसेस स्टार्ट हुआ था तभी ये पीआईएल डाली गई थी। रिजल्ट भी आ चुका है, अभी तक रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है, मेंस इंटरव्यू सबका रिजल्ट कैलकुलेट करके निकल चुके हैं। बट एक सवाल वैलिड है। सवाल ये है कि इंग्लिश में बाकी सब्जेक्ट्स में अगर आपके 100 में 60, 70, 80 आ रहे हैं और इंग्लिश में 0 से 15 के बीच में अगर ज़्यादातर पॉपुलेशन 0 टू 15 है तो इधर they all are very bad in English और there is something arbitrary in the checking of the paper. इस सवाल को सामने लाया गया है और अब वहाँ पे कमेटी बनाई गई है और सारे के सारे मेंस के जो पेपर जहाँ पे इंग्लिश में पर्टिकुलर 20 मार्क्स से कम, 20 मार्क्स से कम जिसका भी आया है उन सभी का पेपर सुप्रीम कोर्ट ने मंगाया है कंसिडरेशन करने के लिए, देखने के लिए कि कैसा लिखा गया है कि 20 मार्क्स भी नहीं मिल पा रहे हैं। तो ये सवाल सुप्रीम कोर्ट के पास Plea के द्वारा पहुँची है और देखते हैं इस पे कोई जवाब भी आपको मिलेगा जरूर। मगर आप सभी को एक जवाब मिल गया होगा जो कि है judiciary की तैयारी से। Judiciary की पी टू आई बैच जो अब बन चुकी है नीव 2.0 बैच, नीव 2.0 बैच। नीव पहले भी आया था, फाउंडेशन बैच था, उसके बाद हमने नीव 2.0 बैच लाया क्योंकि वहां पे जो सक्सेसफुल रिजल्ट है उनके बाद नीव की री उत, कहते हैं ना उत्पत्ति फिर से करनी पड़ी। तो री 2.0 नीव बैच में जिन्हें भी एनरोल करना है उन सभी लोग अभी कोड Y707, कोड है Y707 लगा के सीधा अपने बैचेस से जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए आपको सीधा study I Q dot com पे जाना है और वहां पे सर्च सेक्शन में नीव 2.0 judiciary में सर्च करिएगा, आपको सबसे जो पहला ऑप्शन दिखेगा उसी बैच में आपको एनरोल करना है। साथ ही साथ मैं आप सभी को बता दूं कि इस पे जो भी ये जो राजस्थान का जो केस अभी हमने पढ़ा, जो राजस्थान आ, का जो judiciary सिविल सर्विसेज है, जो हमारा बहुत ही ज़रूरी, जब भी आप मुद्दा पढ़ते होंगे कि कौन से स्टेट्स सबसे पॉपुलर हैं judiciary में, तो राजस्थान टॉप 3 में हमेशा रहता है। तो राजस्थान में अगर बहुत बच-, क्योंकि राजस्थान इकलौता एक ऐसा judiciary का स्टेट है जहां पे आप अपने फिफ्थ या फाइनल ईयर में भी जज बन सकते हैं, क्योंकि आप अपीयर हो सकते हैं। अगर वहां पे भी ऐसे क्वेश्चंस आने लगे कि सब मेंस में मार्क्स नहीं मिलते या तो डिस्क्रिमिनेटरी है, तो वहां पे कुछ ना कुछ तो सुप्रीम कोर्ट की राय में कुछ ना कुछ कंसिडर किया ज़रूर जाएगा।
आई थिंक आपको भी पता चल जाएगा बहुत ही जल्द कि सुप्रीम कोर्ट का क्या निर्णय है और क्या बातें उन्होंने बताई है पेपर को पूरा चेक करने के बाद। अगर कहीं पे भी इरेगुलरिटी आती है तो इंटरव्यू रिवर्स तो हो जाएगा, ये बात भी सुप्रीम कोर्ट में कहा गया है। लेट्स सी क्या होता है। मुलाकात होगी आप सभी से अगले वीडियो में। जो भी आपके जान पहचान में व्यक्ति जो इन्होंने Rajasthan Judiciary का मेंस दिया है, इंटरव्यू दिया है, उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा। साथ ही साथ मुलाकात होगी बहुत ही जल्द and we will keep updating whatever is the result by the Supreme Court. तब तक के लिए रखिए ख्याल, टेक केयर, जय हिंद।